इस दुनिया में कोई भी ऐसा मुकाम नहीं है इसे इंसान हासिल नहीं कर सकता अगर इंसान किसी भी मुकाम को पूरी सिद्धा से हासिल करने का ठान लिया तो वो उसे हासिल करके ही छोड़ता है और ये सब हासिल करने में इंसान के लिए सबसे जरूरी है वक्त का सही तरीके स तुम्हारे उपर डिपेंड करता है कि अगर तुम इसका सही इस्तमाल करोगे तो तुमारी जिंदगी बहतर से बहतर हो जाएगी और जो इसका सही इस्तमाल नहीं करेगा वो बस वही के वही रह जाएगा कई लोग इसी 24 गंटे में दिन रादे करके IS, IPS या फिर साइंटीस बन कर अपनी जिंदगी बदल देते हैं और कई लोग इसी 24 गंटे में IS, IPS बनने की बस सपने ही देखते रहते हैं और अपना टाइम बरबाद करते रहते हैं वक्त किसी को दिखाई नहीं देता लेकिन हमें जिन्दगी में बहुत कुछ सिखा कर जाता है। जिन्दगी में कोई भी चीच जैसे कि पैसा, धन, दोलत, गाड़ी, बंगला एक बार चला गया तो दुवारा वापस आ सकता है। लेकिन वक्त एक बार चला गया तो दुवारा कभी नहीं आता। इसलिए एक सेकेंड को भी बरबाद मत करना, उसका सही इस्तिमाल करना, क्योंकि हर एक सेकेंड का कीमत बहुत ज्यादा है। आज इंसान की सबसे बड़ी परिशानी है बिना मतलब के मोबाइल चलाना, लोगों के साथ चाटिंग करते रहना, और ये फालतू के सोसेल मीडिया पर घंटो टाइम बरबाद करते रहना। जितना टाइम तुम ये मोबाइल चलाने में बिताते हो, उतना टाइम अगर तुम पढ़ाई में लगाते तो, आज IS, IPS बन गए होते। और जितना टाइम तुम अपने प्यार को बचाने में लगाते हो उतना टाइम अपने मंजील को पूरा करने में लगाते तो आज तुमारा प्यार तुमारे पीछे घुम रहा होता इसलिए ये टाइम वेश्ट करना बंद करो और अपने टाइम को हमेशा अच्छे कामों में लगाओ बदल जाओ बक्त के साथ या फिर बक्त को बदलना सीखो मजबूरियों को मत कोसो और हाल में चलना सीखो जो अपने काम को कल पे छोड़ देता है उसके पास अपसोस के अलावार कुछ नहीं होता क्योंकि कल कभी आता ही नहीं इसी भी काम को करने का सबसे अच्छा टाइम आज इसी बक्त है और उससे भी अच्छा टाइम कल था जो तुम कवा चुके हो आईम की भेल्यू चीटी से बहतर और कोई नहीं बता सकता क्योंकि चीटी कभी रुकता नहीं है वो बस हमेशा अपना काम करता रहता है समय का परिख्या कठिन जरूर होता है लेकिन बाद में उसका परिणाम भी आपके हातों में होता है इस दुनिया में जिस ब्रक्ति के पास समय के बारे में समझ है उससे और लखी इंसान कोई भी नहीं है क्योंकि अक्सर जब समय होता है तब समय निकल चुका होता है समय को सही बक्त पर समझ जाओ बरना बक्त एक बार भी जाने के बाद कदर की जाए तो उसे कदर नहीं अपसोस कहा जाता है किसी ने क्या खुब कहा है सही जिसा और सही समय का ज्यान हो तो दूपता हुआ सूरज भी दूपता हुआ दिखता है अगर आपको अपने जिबन में सफल होना है तो चीटी की तरह बक्त के साथ दीन रात मेनत करना सिखो और अपने मंजिल को हासिल करने तक लगातार अंतिम समय तक संघर्ष करते रहो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना जैहिन बंदे मात्राम